Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्ड़बल 2022 में कितने refugees आएं इंडिया में, किस राज्य में सबसे ज़्यादा refugees आएं, अभी तक 2022 तक कितने refugees हैं भारत में, कितने registered हैं, कितने unregistered हैं, तो हम लोग इन सभी चीजों के बारे में जानकारी लेने वाले हैं उस particular report से, अब आप सोच रहे होंगे, सर ये तो केवल आकडों का discussion है क्या? नई, of course हम लोग आकड़ी तो जानने वाले हैं ही, लेकिन मैं कहूंगा हमारी in general discussion होने वाली है भारत की refugee policy के बारे में, कैसे इंडिया शणार्तियों को handle करता है, क्या इतिहास रहा है इस चीज़ का, इन सभी चीजों के उपर हम लोग जानकारी लेने वाले हैं, तो यह बहुत ही महतोपूर्ण चर्चा होने वाली आपके लिए अगर आप UPC civil services के त्यारी कर रहे हैं या फिर state PSE के त्यारी कर रहे हैं, बोथ फ्रम prelims as well as mains perspective, क्योंकि prelims के रश्टी कोन से किस तरह के सवाल बन सकते हैं, किस तरह के topic important है, यह मैं आपको बताऊंगा, साती साथ इस discussion के end में आपके लिए mains based एक practice question भी है, तो चलिए चर्चा की शुरुवात करते हैं, एक सवाल का जवाब तो आपको already मिल गया होगा, कि कितने refugees आये इंडिया में 2022 में, आप यहां पर देख सकते हो, more than 10,000, यानि कि 10,000 persons sought refuge in India in 2022, एक सवाल का जवाब तो ले लिए हम चलिए, और भी जानकारी लेते हैं, let us begin our discussion, लेकिन उससे पहले आपको ध्यान रखना है, चोटा सा notice, 2025 के लिए UPSC Civil Services Examination 2025 के लिए हमारा पहला long term foundation batch शुरू होने वाला है, अगले मेने, मार्च में, 5th मार्च से batch शुरू हो रहा है, देखिए, यह लंबा को से 2024 में भी जहां पे, देड़ हजार घंटों से भी ज्यादा live classes directly deliver करेंगे हम लोग आपके घर पर, यानि कि युगन watch the classes live, कहीं पर shift होने की जरूवत नहीं है, घर बैटे आप preparation कर सकते हो, जस्ट शाम में 6 वज़ आप class देखिए, live class run कीजेगा, और 2024-2025 long term schedule बना हुआ है, पूरा syllabus cover क करेंगे, एक mentor आपके साथ रहेंगे, 1-2-1 mentorship आपको मिलेगी, इसके अलावा हमारे सारे जो current program है, success in prelims program से, everything, the whole shebang you will get, इसके अलावा हरे एक module समावत होने के बाद, we do have a preparation based on MCQ, यानि कि application कैसे करनी है knowledge की, इसके ओपर हमारा prime focus होता है, MCQ based practice और answer writing practice भी होती है, तो do not delay your decision, immediately 5 March पे classes, 5 March पे classes start हो रही है, जल से जल decision लीजिए, for maximum discount, use the code rahul life, all right, see you in the class, चलिए, चर्चा करते हैं, refugees के बारे, मैंने आपको बताया, कि इंडिया का, अगर हम लोग इतिहास देखे, तो इंडिया की refugee policy, या फिर refugee handling status, काफी mixed रहा है, अब यह क्यों रहा है, थोड़ी दिर बाद हम लोग समझेंगे, लेकिन, अगर हम लोग बात करें, इंडिया की location की वज़े से, देखे, इंडिया का location कुछ इस तरह से Indian subcontinent में, this is the peninsular India, अगर हम लोग देखे, हमारे neighboring countries, इस तरफ पाकिस्तान, इस तरफ आपको मिलेगा अफगानिस्तान, यहाँ पे आपको मिल रहते हैं, यहाँ पे एक connected history रही है हमारी, historically हम लोग connected है, culturally हम लोग connected है, ethnically हम लोग connected है, तो boundaries redraw की गई, because of British intervention, partition का history हम लोग जानते हैं, तो बहुत सारे incidences के कारण, भारत में refugees का influx continuously रहा है, जब से स्वतंतरता आई है, 1947 में आप जानते हैं कि partition हुआ इंडिया का, तो पाकिस्तान से बहुत सारे refugees, they came into India, right, intermixing of people, exchange through the boundary, यह हुआ, refugee crisis, इसके अलावा, तिबितन refugees आई, 1959 में, जब Chinese persecute करना शुरू करके, तिबितन्स को, तो तिबितन्स धीरे धीरे इंडिया में आने लेगे, 1959 से, उसके बाद, Bangladesh war, देखें, इंडिया पाकिस्तान के दो war, 1965, 1965, यहां पे भी आपकी refugee की crisis हुई, लेकिन prime crisis हुई, 1971 में, जहां पे बहुत से, बहुत से लोग, Bangladesh से refugees बनकर, भारत में आए, अभी भी हम लोग इसकी वैसे, बहुत सारे social and political problems देख सकते हैं, इसके अलबा, 1980s के अरह में, आप देख सकते हो, शीलंका में एक civil war हुआ, civil war, य यहां पे भी, Tamilian refugees, बहुत सारे श्रीलंका से, Tamil Nadu में आए, इसके अलावा, recent times के, अगर हम लोग बात करें, तो, Rohingya refugees, रम्यानमा, इसके अलावा, अफगानिस्तान से भी, बहुत सारे refugees इंडिया में आए हैं, तो, बहुत सारे refugees, बहुत सारे, जो persecuted community होती है, हमारे neighboring, आस प policy कोई नीती बनी है क्या, इन लोग को handle करने के लिए, the answer is no, although, अंतराष्टिय स्थर पे, हमारे United Nations के, सायुकतराष्ट के, बहुत सारे conventions बने हैं, जैसे कि 1951 का United Nations refugee convention बना है, लेकिन, इंडिया ने इसको sign नहीं किया है, इसका एक protocol भी आए है, यानि कि, implementation steps भी आए है, 1967 का refugee protocol इंडिया ने इसको भी sign नहीं किया है, तो इसको ध्यान रखना है, very very important pointer from MCQ perspective कि, इंडिया ने sign नहीं किया है, दोनों conventions को, क्योंकि इंडिया इनको discriminatory मानते हैं, तो इंडिया ने इन दोनों को भी अभी तक sign नहीं किया हुआ है, again, इन दोनों का एक principle है, उस principle को हम लोग कहत non-refoulement, अब मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, आपको इस समझना है कि यह term क्या है, क्योंकि यह term actually connected है, इन conventions के साथ, इस term को जानेंगे, क्योंकि हम लोग कहीं ने कहीं सीज को accept करते हैं, थोड़ी दिर बाद आपको पता चलेगा है, कि हम लोग की चर्चा भी क्यों कर रहे ह उन दोनों convention में, प्रोटोकॉल में, concept है non-refoulement का, तो आपके simple सा MCQ में बना सकता हूँ, non-refoulement का मतलब क्या है, non-refoulement का मतलब है, कि अगर किसी दूसरे देश में, कहीं पे citizens को आपत्या आई है, अगर वो अपना देश छोड़कर दूसरी देश में आ रहे हैं, समझ लीजि ठीक है, अब जब भारत में शरण पूछी, तो भारत accept करेगा, क्योंकि वापस अगर भेजेंगे, तो उनकी life को खतरा हो सकता है, उनकी freedom को खतरा हो सकता है, तो principle of non-refoulement यही है, मैंने वस उधारन से आपको समझाया, कि किसी देश से है, अगर कोई शरण पूछते हुए आ तो उन्हें वापस उस देश में हम लोग डिपोर्ट नहीं करेंगे, अगर उनकी life को, उनकी स्वतंदरातों को खतरा है, तो यह principle of non-refoulement है in United Nations, और यह mostly international law का भागे, common sense भी हम बताता है, कि अगर कोई आपके बास protection के लिए आए, कोई आपके बास शरण के लिए आ रहे है, तो अगर हम उन्हें जहां से आए, वहाँ पर वापस भेजेंगे, तो वहाँ पर भेजेंगे, तो भाई उनकी जान को खतरा होगा, तो हम नहीं भेजेंगे, कहीं ने कहीं, adapt करने कोशिश करेंगे, asylum देने कोशिश करेंगे, कुछ प्रावधान ज़रूर बनाएंगे, यह स आपको यह समझना है कि हमारा कोई refugee law नहीं है, कोई हमारी policy नहीं है, ना हम signatory है, 1951 के event convention के, ना protocol के हम लोग signatory है, तो अब सवाल है कि हम लोग handle कैसे करते हैं, हम लोग handle करते हैं, through our own domestic rules, regulations और legislation, जो भी हमारे दूसरे laws है, कोई dedicated law नहीं है, लेकिन जैसे कि हमारा Foreigners Act है, Passport Act ह Citizenship Act है, नागरिकता कानून जो है, उसके अंदर जो amendment भी आया, इन सभी इसको apply करते हैं हम लोग refugees के उपर, और refugees को इनी rules and regulations से हम लोग regulate करते हैं, अब सवाल ये उठता है, कि सर, अभी तक हम लोगोंने किस तरह से regulate किया है, क्योंकि आपने बताए कि अलग अलग देशों से refugees आये इंडिया में, numbers थो हम लोग थोड़ी देर बाद बात करेंगे, लेकिन इंडिया का track record क्या आ रहा है, या फिर किस तरह से हम लोगोंने handle किया है, देखे, इंडिया, although UN convention को नहीं मानता है, लेकिन 2016 में हम लोगोंने New York declaration को जरूर माना है, अब ये New York declaration, एक non-binding declaration है, with respect to refugees and migrants, जो भी migrants है, शर्णार्ती है, उनके प्रती, कुछ rules and regulations, कुछ strong commitments, bold commitments को हम लोगोंने माना था, ठीक है, अब इसका मतलब क्या है, कि जो भी आएंगे migrants हो, refugees हो, उनकी human rights को हम लोग प्रोटेक्ट करेंगे, जो भी शर्णार्ती रहेंगे, अगर उनके बच्चे हैं, तो उन gender-based violence ना हो, इसके अलावा rescue करेंगे, हम लोग receive करेंगे, host करेंगे, xenophobia नहीं होगा, यानि कि उनके खिलाफ कोई discriminatory policies नहीं होगा, इस तरह के कुछ commitment होए थे, दोधार सुन में तो हम लोगोंने इसको जरूर माना हुआ, आपको ध्यान रखना है, UN Convention on Refugees को हम लोगोंने exceed न अच्छा रहा है, यह क्यों, मैं कहूंगा, in fact, कुछ develop countries से भी better रहा है, especially European countries, जहां पे वो अभी migrants को, refugees को नहीं मानते हैं, कुछ-कुछ countries, लेकिन इंडिया का refugee का, without any policy, without any law, हमारा refugee handling, जो track record रहा है, वो काफी अच्छा रहा है, यह क्यों है, क्योंकि हमारे पास हमारा सम्व और बहुत सारे fundamental rights, citizens पे तो लागू होंगे होंगे, even on aliens, they apply, right, aliens बतब दूसरे देश के जो नाधरिक रहेंगे, not the enemy aliens, of course, you know that, जैसे article 14, right to equality, उन पे भी apply होगा, right to life, जो है, article 21, इसको सबसे ज्यादा Judiciary ने expand किया है, और इसी, इसी अनुछेद के दाइरे को और भी वड़ाया है, अलग-अलग judgments में, तो article 21 में, every person has right to life and personal liberty, तो even refugees would get that, इसके अलबा, article 51 में, जैसे हम लोग international law treaties को अपोड करते हैं, हम लोग ने New York declaration को माना है, apart from that, मैं आपको बहुत सारी चीज़े, article 25, 26, 27, right to right to religion, जो है, right to freedom of religion, वो भी apply जरूर करते हैं, इसके अलावा, भारत का जो न्याया हैंगे, Indian Judiciary जो है, इसका track record, या फिर यही रहा है, Savior of refugees, जो भी शरणारती आते हैं, Indian Judiciary, उनका Savior जरूर बनाया है, बहुत ही famous case में, 1996 के, NHRC versus सारुनाचल प्रदेश, case में, Supreme Court ने clearly बताया है कि सभी को, every human being has right to life, citizen हो या अधर्वाइस, everybody has right to life, इसके अलावा, recent and mid-2016 में, in Dong Liang Khan versus Union of India case, Supreme Court ने clearly state किया, इसलिए हम लोग वो discussion भी गया था, हम लोग ने non-refoulement का, कि the principle of non-refoulement is a part and parcel of article 21 of Indian constitution, यानि कि हमारे right to life में principle of non-refoulement भी included है, although इसके उपर आप सवाल उठा सकते हो, क्योंकि judiciary का, जो मैं खहूंगा, judgment है, फिर verdict record रहते है, कभी कभार C-100 होता है, depending on the situation, क्योंकि पिछले साले, I think 2021 में, 2021-2022 के time में, कुछ verdicts adverse भी आया थे, जब बहुत सारे cases आया थे, और Rohingya refugees, उसके उपर काफी चर्चा भी हुई थी अभी भी, अभी भी रोहिंग्या refugees की handling के उपर discussion जरूर हो रही है, political issue जरूर है, बट इससे हमें पता चल रहा है कि इंडिया में, although कोई comprehensive law नहीं है, कोई comprehensive policy नहीं, लेकिन जो भी हमारे rules and regulations बने होए, जो हमारा समविदान है, the highest book of the law of the land, जिसको हम लोग कह सकते हैं, उसके इंडिया जुडीशियर ने सेवियर का रोल जरूर अदा किया हुआ है, ठीक है, अब सवाल उठता है कि अभी तक क्या status है, आपने बताया कि काफी अच्छे से हम लोगों ने refugees को handle किया, then what is the status as of now, कैसे आप देख सकते हो, यह report है, Rights and Risk Analysis Group की, इन्होंने बताया कि 2022 में 10,000 से भी ज्यादा लोगों ने भारत में शरण मांगी, ठीक है, अब status क्या है, 2022 क्या आपको नमबर बता रहो, अभी तक है, 2022 तक है क्या नमबर है, भारत में पिछले साल, 10,000 से भी ज्यादा लोग, शरण मांगे थे, 10,000 से भी ज्यादा लोग, उसमें सबसे ज्यादा, what is the epicenter, म मिजोराम, इसको ध्यान रखना है, अगेन, इसके ओपर भी MCQ बन सकता है, कि मिजोराम, रिसीव, the highest number of refugees in 2022, अभी जो नमबर्स आएं, यह क्यों आएं, अफकोस, हम लोग जानते हैं कि हमारे जो पडोसी देश में problems चलती, इसे आप जानते हो कि मियानमार में एक military coup आया है, इसके अलावा मियानमार में रोहिंग्यास, रोहिंग्या जो लोग हैं, उन्हें परसेक्यूट भी किया जाता है, तो उसकी वेसे भी continuous outflux है, वहां से मियानमार से लोग बाहर जा रहे हैं, इसके अलावा अफगानिस्तान में आप जानते हो, अफगानिस्तान में तालिबा 9000 प्लस लोग मिजोराम में ही refugee बने, अलग-अलग जगा से जिसे बांग्वादेश से मियानमार से आएं, इसके अलावा अफगानिस्तान से भी 100 से ज्यादा लोग सीक और हिंदू refugees जो है, क्योंकि तालिबान के आने के बाद वहां पे जो सीक minority थी, जो हिंदू minority थी, they were being persecuted और threat of persecution से उन्हें airlift किया गया, अब 2022 में हमारी policy क्या रही, mostly हमारी policy क्या रही, it was based on ethnic and religious affiliation, ethnic, जैसे ethnicity connected थी, इसलिए मिजोराम ने बहुत जादा refugees को accept किया, इसके अलावा, सीक और हिंदू refugees जो थे अफगानिस्तान से उन्हें airlift किया लेकिन रोहिंग्यास, रोहिंग्यास जो refugees हैं, उनके लिए detain or deport policy भी रन की गई, क्योंकि 200 से भी ज्यादा लोगों को arrest भी किया गया, क्योंकि आप जानते हैं, refugee crisis, बहुत ही complex crisis, especially अगर एक refugee है, जो unregistered, अब जब भी unregistered बताऊंगा, तो आपके दिमाग में सवाल आएगा, कि सर, क्या वो आकर भारत के साथ, करेंगे, देखें, इंडियन authorities के साथ भी register कर सकते हैं, या फिर, जो United Nations का High Commission है for refugees, उनके साथ भी register कर सकते हैं, तो registered refugees, यानि क्योंका documentation रहेगा, देखें, अगर कोई non registered refugee है, समझ लीजिए हमारे देश में आगे, तो काफी exploitation भी हो सकती, जैसे कि specially अगर उनके वास कोई documentation नही है, ID नहीं है, तो अलग-अलग तरह की human trafficking की cases को सकते हैं, sexual exploitation की cases होते हैं, कई बार, कई बार, exploitation from the authorities itself, इस तरह की incidences हम लोगों ने देखे हुए हैं, जरूर, तो इस तरह की चीज़ें होती हैं, इसलिए, detailed report policy भी हम लोगों ने थोड़ी सी follow की हुए, with Rohingya refugees, अब इसके अलब कितने refugees हैं हमारे, इंडिया में, 2022 तक, according to this particular report, चार लाग से भी ज्यादा refugees हैं, इंडिया में, जिसमें से more than half are registered, अब जो दो लाग का आकड़ा है, दो लाग तेरा हजार, सम नंबर, ऐसा नहीं कि आपको exact numbers ध्यान रखनें, बट ध्यान रखेगा, चार लाग के आसपास refugees, उसमें से more than half are registered, identified, उसमें से सबसे ज्यादा श्री लंकन refugees and तिबेतन refugees हैं, लेकिन एक बहुती important data यहाँ पे आता है कि, एक लाग साथ हजार unregistered refugees और इस unregistered refugees में सबसे ज्यादा नंबर आता है, एक लाग से ज्यादा refugees मियनमार से है, recent times में मियनमार के चिन refugees है, इसके अलवा 20,000 से भी ज्यादा रोहिंग्या refugees है, बांगलादेशी refugees भी है, जो unregistered है, जिनके पास कोई documentation वगेरा नहीं है, तो यह है अभी तक के numbers, पिछ registered, जैसे कि मैं आपको बता है, सरकारी authorities हो, या फिर संयुक्त राष्ट की जो high commission मनी है refugees के लिए, वहां से भी registration मिल जाए, तो registered लोगी है, तो इसका मतलब क्या है, हम लोग समप कैसे कर सकते हैं, कि of course, इंडिया की खुद की जो comprehensive policy नहीं है, comprehensive law नहीं है, उसके बावजूद हम जहां कहां से refugees आए, श्रीलंका से, अफगानिस्तान से, बहुत जगा से हम लोग refugees accept कर चुके से, partition के दौरान 1947 में, तिबेतन refugees, चक्मा और हजौंग, पहले बांगलादेश से ethnic, चक्मा और हजौंग, जहां पे ये भी आप जानते हो कि Northeastern area जो है, काफी एकदम एक diverse area है, जगानिपूर एक ऐसा state है, जहां पे बहुत सारे deportation भी होती है, तो mixed bag भी चलता है वहां पे, तो पहले चक्मा और हजौंग refugees आए, बांगलादेश से 1960s में, बांगलादेश से 1971 में, श्रीलंकान तर मिलियंस, राइट, रोहिंग्यास, अफगानिस्तान से, minorities, बहुत सारे refugees इंडिया में, लाखों refugees, और इन refugees को कहीं ने कहीं, हम लोगों ने handle किया हुए, despite not joining this convention, despite not having the comprehensive law rules for regulation, इसका मतलब क्या है, इंडियन constitution, इंडियन judiciary, इंडियन government के रोल से, हमारा refugee handling process, या फिर refugee handling, जो हमारा track record रहा है, it has been quite decent, it has been quite good, right? So, let us wait and watch कि क्या होगा, क्योंकि अभी भी, especially जो रोहिंग्या refugees है, उनसे जुड़े हुए कई सारे issues होने, उनको follow कीजेगा news में, तो हमारा approach, it has been driven by humanity, it has been very very humane approach, all right? So, अभी फिलाल, इस discussion में इतना ही है, लेकिन जाते जाते, आप सभी के लिए एक सवाल जरूर है, सवाल है ये, addressing the issues of refugees and providing equal rights to them is one of the greatest challenges for everybody, जैसे हर एक देश के लिए, ना सरफ इंडिया, बट किसी के लिए भी, तो इस statement, इस statement की light में, in light of this particular statement, discuss how India has handled refugees entering into our country, कैसे हम लोगों ने handle किया है, साती सात, इसके उपर भी एक जरूर टिपणी किजिए, कि क्या हमें एक comprehensive refugee law लाने की जरूरत है, do let me know your thoughts in the comment section, do we need a comprehensive refugee law, yes or no, अगर yes बोला तो क्यों बता रहे हैं, no बोला, तब भी justify जरूर करने, right, so that is it in this particular discussion, thank you for watching this video, जैहिंत! अब तयारी हुई affordable